हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो हम देखेंगे छत्तीसगढ़ पर्यटन केंद्र से संबंधित 25 महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न जो विगत वर्षों में विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। दोस्तों, यह क्वेश्चन पाठ्यक्रम पर आधारित है और यदि आप ACF ranger या असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों का सिलेबस लगभग छत्तीसगढ़ पोर्शन में सेम है। दोस्तों, यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel Vinay study can join कर सकते हैं और साथ ही साथ यदि आप इंस्टाग्राम चलाते हैं तो इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करके आपके मन में जो भी प्रश्न हैं पूछ सकते हैं। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और ध्यान रखिएगा जब भी बेल आइकन को प्रेस करें ऑल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, यदि प्रश्नों के उत्तर आपको पता है तो नीचे आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, प्राचीन डेंडेश्वरी एवं पतालेश्वर मंदिर कहाँ है? ऑप्शन दिया है बिलासपुर जिला, कोरबा जिला, सरगुजा जिला और दंतेवाड़ा जिला। तो दोस्तों, प्राचीन डेंडेश्वरी एवं पतालेश्वर मंदिर बिलासपुर जिला में स्थित है और बिलासपुर के मल्हार में कलचुरी कालीन डेंडेश्वरी मंदिर स्थित है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यह जो प्रतिमा है वो शुद्ध ग्रेनाइट से निर्मित है। दूसरा प्रश्न दोस्तों, पाताल भैरव मंदिर और भागेश्वरी मंदिर स्थित है कौन से जिले में, आपको बताना है। सरगुजा, सूरजपुर, बलरामपुर और जशपुर। तो दोस्तों, पाताल भैरव मंदिर व भागेश्वरी मंदिर सूरजपुर जिले में स्थित है, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। तीसरा प्रश्न दोस्तों, छत्तीसगढ़ का सबसे पुराना मंदिर है सिद्धेश्वर मंदिर, चित्तावरी देवी मंदिर, शिव मंदिर और देवरानी जेठानी मंदिर। तो दोस्तों, बिलासपुर के अमेठी कापा ग्राम के करीब तालागांव में मनियारी नदी के तट पर देवरानी जेठानी मंदिर स्थित है। यह मंदिर शिव मंदिर है और सबसे पुराना मंदिर है छत्तीसगढ़ का, तो ऑप्शन डी सही होगा। ध्यान में रखिएगा कौन से मंदिर है पूछा जा सकता है, तो शिव मंदिर है। चौथा प्रश्न दोस्तों, छत्तीसगढ़ में मंदिरों का शहर है डोंगरगढ़, राजिम, आरंग और रतनपुर। तो दोस्तों, रायपुर जिले के आरंग को अनेक मंदिर होने के कारण इसे मंदिरों का नगर भी कहा जाता है। यहाँ भांड देवल मंदिर, बाघ देवल मंदिर और पंचमुखी हनुमान मंदिर स्थित है, तो ऑप्शन सी सही होगा। पांचवा प्रश्न दोस्तों, पातालेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? बारसूर, रतनपुर, पाली और मल्हार।
तो दोस्तों बिलासपुर के मल्हार में केदारेश्वर, जिसे पतालेश्वर भी कहा जाता है, शिव मंदिर है। इसका निर्माण सोमराज नामक ब्राह्मण द्वारा ग्यारह सौ सड़सठ ईस्वी में कराया गया था। ध्यान रखिएगा, ग्यारह सौ सड़सठ ईस्वी में किसके द्वारा? सोमराज नामक ब्राह्मण द्वारा। तो ऑप्शन डी मल्हार करेक्ट होगा। छठवां प्रश्न दोस्तों, छत्तीसगढ़ के सर्वाधिक प्राचीन मंदिर स्थित है। ऑप्शन दिया है राजिम में, तालागांव में, मल्हार में और भोरमदेव में। बताइएगा सर्वाधिक प्राचीन। तो दोस्तों सभी को पता है कि बिलासपुर के तालागांव में स्थित देवरानी जेठानी मंदिर छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन मंदिर है, तो ऑप्शन बी सही होगा। सातवां प्रश्न दोस्तों, महामाया मंदिर किस जिले में स्थित है? ऑप्शन दिया है बिलासपुर, रायपुर, कोरबा और राजनांदगांव। तो दोस्तों बिलासपुर के रतनपुर में कलचुरी शासक रत्नदेव प्रथम रत्नदेव प्रथम द्वारा 1050 ईस्वी में महामाया मंदिर का निर्माण कराया गया था, तो ऑप्शन ए बिलासपुर करेक्ट होगा। आठवां प्रश्न दोस्तों, राजीव लोचन मंदिर के गर्भगृह में किनकी प्रतिमा है? रामचंद्र, विष्णु, शिव और कृष्ण। तो दोस्तों नलवंशी शासक विलास तुंग द्वारा राजिम के राजीव लोचन मंदिर का निर्माण कराया गया था, जिनका गर्भगृह में भगवान विष्णु की प्रतिमा है, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नौवां प्रश्न दोस्तों, प्रसिद्ध लक्ष्मण मंदिर छत्तीसगढ़ में कहाँ स्थित है? रायपुर, बिलासपुर, सिरपुर और रतनपुर दिया हुआ है। तो दोस्तों पांडु वंश के शासनकाल के दौरान रानी वाट वाटसा द्वारा अपने पति हर्ष की स्मृति में सिरपुर में लक्ष्मण मंदिर का निर्माण कराया था, जो मूलतः एक विष्णु मंदिर है। जाइएगा और बताइएगा कमेंट करके किसने किसने इस मंदिर का दर्शन किया हुआ है। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। दसवां प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित पुरातात्विक स्थलों में महानदी पर स्थित किस स्थल पर बौद्ध, हिंदू और जैन मंदिरों और मठों के स्मारक है? शिवरीनारायण, राजिम, सिरपुर और चंपारण। तो दोस्तों महासमुंद जिले के महानदी के तट पर स्थित सिरपुर प्राचीन काल से ही बौद्ध, हिंदू और जैन धर्म का प्रमुख केंद्र रहा है। यहाँ पर इन धर्मों के मंदिर और मठ जैसे स्मारक है। तो दोस्तों नहीं गए हैं तो जाइएगा और देखिएगा, बहुत ही अच्छा प्लेस है।
ग्यारहवां प्रश्न दोस्तों, सिद्धेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? पलारी, सिरपुर, खरौद और फिंगेश्वर। तो दोस्तों सिद्धेश्वर मंदिर का निर्माण बलौदा बाजार के पलारी में आठवीं से नौवीं शताब्दी में कराया गया था। तो ऑप्शन ए पलारी बिल्कुल करेक्ट होगा। बारहवां प्रश्न दोस्तों, डिंडेश्वरी देवी का पूजित मंदिर इनमें से किस स्थल पर है? दंतेवाड़ा, बारसूर, मल्हार और रतनपुर। डिंडेश्वरी मंदिर, तो दोस्तों डिंडेश्वरी मंदिर बिलासपुर जिले के मल्हार में स्थित है। तो ऑप्शन सी सही होगा, मल्हार। जो क्वेश्चन है बार बार पूछा जाता है, ध्यान में रखिएगा। गंधेश्वर मंदिर इनमें से किस स्थल पर स्थित है? मल्हार, रतनपुर, सिरपुर और राजिम। तो दोस्तों ऐसी मान्यता है कि जो गंधेश्वर का शिवलिंग है उसे आप यदि स्पर्श करते हैं या इसे अपने हाथों से रगड़ते हैं तो उसमें गंध निकलती है, इसलिए इसका नाम जो है गंधेश्वर पड़ा। तो ये जो है दोस्तों सिरपुर में स्थित है, ध्यान में रखिएगा। चौदहवां प्रश्न, Chhattisgarh का प्रसिद्ध राजीव लोचन मंदिर का निर्माण किस स्थापत्य शैली में हुआ है? ऑप्शन दिया है द्रविड़ शैली, नागर शैली, पंचायतन शैली, उत्कल शैली। तो दोस्तों राजिम में स्थित राजीव लोचन मंदिर का निर्माण नागर शैली में हुआ है और उत्तर भारतीय मंदिर निर्माण की शैली नागर शैली कहलाती है। तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। पंद्रहवां प्रश्न दोस्तों, Chhattisgarh का सर्वाधिक प्राचीन मंदिर कौन सा है? ऑप्शन दिया है देवरानी जेठानी मंदिर, देवरी मंदिर, चितावरी मंदिर और सिद्धेश्वर मंदिर। तो दोस्तों ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है और इसका सही उत्तर आप सभी को पता है, देवरानी जेठानी मंदिर। सोलहवां प्रश्न दोस्तों, देवी चंद्रहासिनी का प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में है? ऑप्शन दिया है बस्तर, रायगढ़, दंतेवाड़ा और जांजगीर चांपा। तो दोस्तों देवी चंद्रहासिनी का प्रसिद्ध मंदिर जांजगीर चांपा जिले के चंद्रपुर नामक स्थान पर स्थित है। तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। सत्रहवां प्रश्न दोस्तों, नीचे चार मंदिरों के नाम हैं, इनमें से तीन Chhattisgarh में है लेकिन एक नहीं, उस मंदिर का नाम आपको बताना है। वामन वराह मंदिर, महाकालेश्वर मंदिर, राजीव लोचन मंदिर, देवरानी जेठानी मंदिर। तो दोस्तों महाकालेश्वर मंदिर मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित है और यह द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से एक है। तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अठारहवां प्रश्न दोस्तों, अभिलेखी साक्ष्य के अनुसार सिरपुर का प्रसिद्ध लक्ष्मण मंदिर जो ईंटों से निर्मित भारत के सर्वोत्तम मंदिरों में एक है, निर्माण काल किस समय का माना जाता है? 840 ईस्वी, 650 ईस्वी, चार सौ तिरालीस और ग्यारह सौ तीस ईस्वी। बताइएगा दोस्तों, अभिलेखीय साक्ष्य के अनुसार सिरपुर का प्रसिद्ध लक्ष्मण मंदिर का निर्माण 650 ईस्वी के लगभग माना गया है, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। उन्नीसवां प्रश्न दोस्तों, ग्राम नगपुरा में स्थित प्रसिद्ध जैन मंदिर किस तीर्थंकर को समर्पित है? महावीर, नेमिनाथ, पार्श्वनाथ और विमलनाथ। ये प्रश्न दोस्तों काफी महत्वपूर्ण है और पीएससी में पूछा भी जा चुका है। तो दोस्तों दुर्ग जिले के नगपुरा में स्थित जैन मंदिर जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ को समर्पित है, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। बीसवां प्रश्न दोस्तों, चंद्रादित्य मंदिर कहाँ स्थित है? जगदलपुर, बारसूर, गीदम और भानु प्रतापपुर। तो दोस्तों बस्तर के छिदक नागवंशियों द्वारा बारसूर क्षेत्र में अनेक निर्माण कार्य कराए गए, जिसमें चंद्रादित्येश्वर मंदिर, मामा भाचा मंदिर, गणेश जी की विशाल प्रतिमा आदि प्रमुख है। तो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी बारसूर। इक्कीसवां प्रश्न दोस्तों, छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध कुलेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? ये भी काफी महत्वपूर्ण है। राजिम, चंपारण्य, आरंग और शिवरी नारायण। तो दोस्तों महासमुंद के राजिम में कुलेश्वर मंदिर स्थित है। देखिएगा कुलेश्वर मंदिर। इक्कीसवां प्रश्न दोस्तों, छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध कुलेश्वर महादेव मंदिर कहाँ है? ऑप्शन दिया है राजिम, चंपारण्य, आरंग और शिवरीनारायण। तो दोस्तों छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध कुलेश्वर मंदिर राजिम में स्थित है और यह तीन नदी जिसमें महानदी, पैरी और सोडूर तीनों के संगम पर बना हुआ है, तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा। हटकेश्वर महादेव मंदिर कहाँ है? ऑप्शन दिया है कुरूद, सिमगा, रायपुर और दुर्ग। तो दोस्तों हटकेश्वर महादेव मंदिर रायपुर के महादेव घाट पर स्थित है। देवरानी जेठानी मंदिर किसको या किसे समर्पित है? तो ऑप्शन दिया है दोस्तों भगवान शिव, भगवान गणेश, भगवान बुद्ध और भगवान विश्वकर्मा। तो सही उत्तर होगा दोस्तों भगवान शिव को समर्पित है। चौबीसवां प्रश्न दोस्तों, राजीव लोचन मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया था? ऑप्शन दिया है जगतपाल, सोमपाल, हरिहरदेव और राजीव देव। तो दोस्तों राजीव लोचन मंदिर का जीर्णोद्धार सामंत जगतपाल ने कराया था, तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा। उसके बाद पच्चीसवां प्रश्न दोस्तों, निम्न में से कौन सा मंदिर छिदक नागवंशी शासकों ने नहीं बनवाया है? मामा भाचा मंदिर, चंद्रादित्य मंदिर, बत्तीसा मंदिर और भोरमदेव मंदिर। ये जो प्रश्न है दोस्तों मेरे हिसाब से काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें चार प्रश्न बन सकते हैं। तो छिदक नागवंशी शासकों द्वारा दंतेवाड़ा के समीप बारसूर में मामा भाचा मंदिर, चंद्रादित्य मंदिर और बत्तीसा मंदिर का निर्माण कराया गया है, जबकि भोरमदेव मंदिर का निर्माण फणी नागवंशी शासकों द्वारा कवर्धा जिले में कराया गया है। तो इसका उत्तर जो होगा दोस्तों ऑप्शन डी, ये तीनों छिदक नागवंशी शासकों द्वारा बनाया गया है, ध्यान में रखिएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों।